कैसे हो आप सब लोग and welcome back to your own channel. तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि आज की मार्केट में जो इतना बड़ा सेल ऑफ आया है, तो कल हम मार्केट में किस तरीके से रिएक्ट करें, और जो हमने आप लोगों को आज मार्केट पे एटीन्थ ऑफ मई को आज जो मार्केट में हम लोगों ने आप लोगों को intraday stocks ट्रेड करने के लिए दिए थे, क्या वो ट्रेड जो हमने पर्टिकुलर आपको पांच शेयर ट्रेड करने के लिए दिए थे, क्या उसके टारगेट्स हिट हुए या नहीं हुए? जो हमने आप लोगों को एक ऑप्शन स्ट्रैटेजी भी दी थी वो क्या हिट हुई कि नहीं हिट हुई, तो वो भी बात करेंगे। और कल intraday में यानी कि उन्नीस मई को tuesday को हमें क्या ट्रेड्स लेने हैं पांच स्टॉक के अंदर, और उसमें हमें बाय या सेल करके कैसे चलना है, क्या टारगेट क्या stop loss होंगे, वो भी इस वीडियो में आपको बताया जाएगा। तो बढ़ते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं कि ये हमारी एक एक्सेल शीट है एक तरीके से, जिसका हमने एक स्क्रीनशॉट ले लिया है। ये पांच शेयर हम लोगों ने आप लोगों को कल प्रोवाइड कराए थे। ये मैं आप लोगों को इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि जब भी हम आप लोगों को इस यूट्यूब पे कॉल्स प्रोवाइड कराते हैं तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि हमारी जो प्रीवियस परफॉर्मेंस है वो कैसी गई है। तो बालकृष्ण इंडस्ट्री हम लोगों ने शॉर्ट करने की सलाह दी थी नाइन फोर्टी थ्री पे, टारगेट नाइन ट्वेंटी सेवन था और हमारा प्रॉफिट ही हुआ था क्योंकि नाइन ट्वेंटी सेवन का अचीव कर गया था और क्लोजिंग भी नाइन ट्वेंटी सेवन के नीचे ही हुई है। तीन परसेंट ऑलमोस्ट ये गिर चुका था। रिलायंस की बात करें तो रिलायंस हमने बाय करने की सलाह दी थी, रिलायंस का भी टारगेट हिट हो गया था और हमने प्रॉफिट अर्न कर लिया था। सन फार्मा सेल करने की सलाह दी थी, फोर फोर्टी फाइव पे सेल करने की सलाह दी थी, दस पॉइंट का नीचे टारगेट था, वो भी अचीव हो गया था। H D F C life short करने की सलाह दी थी, फोर एट्टी फाइव पे टारगेट हिट हो गया था। बालाकृष्ण इंडस्ट्रीज पे और जस्ट डायल पे आपको बताया था दोनों में सेम पैटर्न बना है, तो दोनों का सेम पैटर्न पे दोनों में तीन तीन परसेंट तक की हमने गिरावट देखी थी, तीन साढ़े तीन परसेंट तक की, तो दोनों में टारगेट हिट हो गए थे। H D F C life में जो आया था पर्टिकुलर एक अपराइजिंग चैनल का नीचे की तरफ ब्रेकडाउन था, तो इस पर भी हमें बहुत अच्छा पैसा मिला। सन फार्मा में एक bearish head and shoulder bearish cup and handle pattern बना था, सो हमें भी लगता था कि उसमें एक शायद ब्रेक ना आए, पर वो भी नीचे आ चुका था इस ज़्यादा सेल ऑफ की वजह से, सो इसका भी एक प्रोबेबली टारगेट हिट हो चुका है। कई एक ऑप्शन स्ट्रैटेजी हम लोगों ने आप लोगों को प्रोवाइड कराई थी, वो प्रोवाइड कराई थी बालकृष्ण इंडस्ट्रीज, जो हम लोगों ने आपको intraday में शॉर्ट करने की सलाह दी थी, वही हमने एक ऑप्शन स्ट्रैटेजी भी प्रोवाइड कराई थी कि नाइन हंड्रेड की पुट ऑप्शन को बाय करके चलना बालाकृष्ण इंडस्ट्रीज पे, जो कि अभी ट्रेड कर रहा है नाइन फोर्टी थ्री पे, और अब जो इसकी क्लोजिंग हुई है वो नाइन ट्वेंटी पे हो चुकी है। यानी कि जब हमने आप लोगों को एक ऑप्शन पुट ऑप्शन बाय करने की सलाह दी थी तब वहाँ से वो पच्चीस रुपये नीचे गिर चुका है। सो गाइस हमारा जो टारगेट था प्रोबेबली बालाकृष्ण इंडस्ट्रीज का आठ सौ रुपये का लॉट साइज था, आठ सौ शेयर का लॉट साइज था। इक्कीस रुपये में हमने आपको बाय करने की सलाह दी थी और हमारा अट्ठाईस से चौंतीस के बीच के रेंज थी कि जहां पर आप अपनी प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो, और इकतीस आज इसका हाई है। सो प्रोबेबली आप लोगों ने आठ हज़ार रुपये लेकर यहाँ से भी निकल गए होंगे, और अगर आप लोग होल्ड करना चाहते हो तो इसको भी अभी भी होल्ड कर सकते हैं। जो मेरा प्रोबेबली टारगेट आ रहा है वो नाइन हंड्रेड का ही आ रहा है या एट नाइन्टी का आ रहा है। सो, हमारे जो कल की परफॉर्मेंस थी, जो आज हम लोगों ने ट्रेड्स लिए थे वो परफेक्ट गए, सारे टारगेट्स हिट हो गए हैं। अब कल किस तरीके से मार्केट में काम करना है उस तरीके से हम लोग काम करेंगे।
सबसे पहला स्टॉक है गाइस LUPIN, शॉर्ट करने की सलाह एट फिफ्टी फोर के नीचे शॉर्ट करना है, eight forty nine, eight forty four तक के टारगेट्स हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। stop loss आपको एट सिक्स टू का मेंटेन करके रखना पड़ेगा। CIPLA की बात करते हैं गाइस, CIPLA शॉर्ट करने की सलाह, CIPLA सॉरी बाय करने की सलाह है। आज हमने CIPLA में एक बहुत अच्छी मूवमेंट देखी। CIPLA एक पर्टिकुलरली गाइस अगर हम बात करें एक फ्लैग पैटर्न के अंदर काम कर रहा था और नीचे साइड में जो उसकी रेंज थी वहाँ पर मल्टीपल बार वो टेस्ट कर चुका था बॉटम को, जो उसका सपोर्ट था मल्टीपल बार सपोर्ट को टेस्ट कर चुका था। तो हम प्रॉबेबली ये मान के चल रहे थे कि वहाँ पर एक नीचे की तरफ ब्रेक आ सकता है, पर ये हमने जब और टेस्ट करा तो हमें पता चला कि एक बुलिश फ्लैग पैटर्न है और अगर ये अपने सपोर्ट से बढ़ रहा है तो एक दोबारा रेजिस्टेंस की तरफ जा सकता है, जो कि प्रॉबेबली सिक्स ट्वेंटी का मिनिमम मिनिमम लेवल है। पर उसके अंदर जो बीच में हर्डल्स हैं उसके बीच में ही हम लोग intraday में ट्रेड करेंगे। सो सिक्स जीरो टू के ऊपर बाय करके चलिएगा। CIPLA पे एक फाइव मिनट चार्ट्स पे एक बुलिश पीनेट पैटर्न भी बना था जो हमने अपने लोगों के साथ भी शेयर करा था, जो हम लोगों ने लोगों को बैच पढ़ाया था तो उस पर भी हम लोगों ने उन लोगों को शेयर करा था। टारगेट सिक्स जीरो सेवन है, सिक्स वन थ्री है और stop loss आपको फाइव नाइन फोर का मेंटेन करके रखना पड़ेगा। Axis bank, Axis bank short करने की सलाह है। AXIS BANK एक राइजिंग अप चैनल के अंदर ट्रेड कर रहा था, उसके नीचे जब उसने ब्रेक करा तो एक लोअर हाई लोअर लो का एक चैनल के अंदर दोबारा चला गया और उस चैनल को भी आज ये intraday में तोड़ चुका है। तो हम मान के चल रहे हैं कि जब भी वो नीचे की तरफ चैनल्स को तोड़ रहा है, नीचे की तरफ अपने सपोर्ट को ब्रेक कर रहा है और दोबारा एक रेंज में चले जाता है, फिर उसको ब्रेक कर देता है, अब दोबारा ये रेंज में जा सकता है, तो दोबारा क्लियरली शॉर्ट है। पर गाइज ये सात परसेंट गिर चुका है intraday के अंदर, तो थोड़ा सा ये कूल ऑफ करने की कोशिश करेगा। तो sell below three fifty seven and hold होना चाहिए तो ही ट्रेड लीजिएगा। Three fifty two, three forty four तक के टारगेट्स होंगे। stop loss आपको थ्री सिक्स एट का मेंटेन करके रखना पड़ेगा। BHARTI AIRTEL बाय करने की सलाह होगी। BHARTI AIRTEL बाय करने की सलाह है, फाइव फोर थ्री का टारगेट, फाइव फोर नाइन के टारगेट्स, stop loss आपको फाइव थ्री थ्री का मेंटेन करके रखना पड़ेगा। यहाँ पर डबल बॉटम सिनेरियो है और अपने बहुत बढ़िया सपोर्ट से वो बाउंस करके क्लोजिंग करी है उसने एक घंटे के अंदर। तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि शायद BHARTI AIRTEL में दोबारा बाउंस आ सकता है। तो ये क्लियरली गाइस शॉर्ट की सलाह नहीं है। पाँच सौ रुपये, पाँच सौ पाँच रुपये के आसपास आता है तो लॉन्ग टर्म के लिए भी बाय कर सकते हैं आप। ESCORTS शॉर्ट करने की सलाह है, इस पर डेडिकेटेड वीडियो में और बनाने वाला हूँ। अगर हम बात करें डेली चार्ट के अंदर तो डेली चार्ट के अंदर इस पर्टिकुलर स्टॉक पे गाइस गाटले पैटर्न भी बना है और बैट पैटर्न भी बना है और दोनों साइन बता रहे हैं कि आठ सौ पैंतीस के आसपास इस पे एक हैवी सेलिंग आ सकती है और वहां पर शायद इसका हाई भी आठ सौ पैंतीस के आसपास था। तो जब हम आज हमने चेक करा तो हमें पता चला है क्लियरली शॉर्ट है। आठ सौ आठ के नीचे शॉर्ट करके चलिए, eight zero two seven ninety five का टारगेट होगा। बट बाय चांस अगर कल इसमें आपका stop loss हिट हो जाता है फॉर एग्जांपल, और अगर ये आठ सौ पैंतीस के आसपास आता है तो एक बेस्ट सिनेरियो शॉर्ट बन सकता है। वहाँ पर हम अपनी पुट्स भी बाय कर सकते हैं इसको बेचने के लिए। stop loss आपको मेंटेन करके रखना है गाइस, stop loss आप लोगों को मेंटेन करके रखना है इस पर्टिकुलर ESCORTS के अंदर एट फोर्टीन का।
तो यहाँ पर आपको जो दिख रहा है थ्री फिफ्टी सिक्स वो नहीं है, बाय मिस्टेक हो गया होगा गाइस। एट फोर्टीन का आप लोगों को यहाँ पर stop loss मेंटेन करके रखना। ये हमारे पांच STOCKS थे जो आप लोग कल intraday में ट्रेड कर सकते हैं। अब गाइस मैं आज आप लोगों को ना ऑप्शन, ना bank nifty, ना निफ्टी के बारे में आप लोगों को बताऊंगा। क्यों नहीं बताऊंगा गाइस, निफ्टी आज हम देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा गिर चुका है, निफ्टी चार पाँच परसेंट गिर चुका है और उसके बाद बैंक सॉरी bank Nifty चार पाँच परसेंट गिर चुका है, निफ्टी भी इतना गिर चुका है। सो गाइस क्लियरली अपना हम लोगों ने आप लोगों को बताया था निफ्टी अगर नाइन जीरो फाइव जीरो को ब्रेक करता है तो हैवी सेलिंग आ सकती है, और बैंक निफ्टी का भी आप लोगों को बताया था। तो वो भी हमारे आज हमने देखा intraday मार्केट पर जैसे ही उसे ब्रेक करा तो वहाँ से सीधा नीचे गया और कहीं पर भी हमने एक रिकवरी नहीं देखी है। तो नीचे अभी कोई सपोर्ट नहीं है, नीचे जो सपोर्ट है वो बहुत ज़्यादा है। तो क्लियरली मार्केट को थोड़ा सा कूल ऑफ होने दीजिए और जैसे ही सेल आएगा, जैसे ही थोड़ा बहुत एक ऊपर की तरफ रिट्रेस करेगा, जैसे ही एक ऊपर हल्का सा बाय आएगा, हम वहाँ पे मार्केट को क्लियरली शॉर्ट कर देंगे। तो अभी मार्केट में कल intraday में कोई ट्रेड नहीं है, कोई कल मार्केट अगर ऊपर खुलती है तो ऊपर खुलने के बाद मैं आप लोगों को सेल करने की ही सलाह दूंगा। और आप लोगों को ऑप्शन ट्रेड क्यों नहीं दिया जा रहा, एक ऑप्शन ट्रेड जो बन रहा था गाइज वो एक ESCORTS में बन रहा था, पर वो ज़्यादा नीचे आ चुका है, तो एक बार इसको भी ऊपर आने दीजिएगा अपने लेवल के आसपास, तो हम इसमें क्लियरली शॉर्ट करेंगे। या फिर अभी तक आप लोगों ने अगर बालाकृष्ण इंडस्ट्रीज़ का पुट बाय करके रखा हुआ है तो अभी भी आप उसे होल्ड कर सकते हैं, पर जो लेवल दे रखा है अगर उसमें बाय करके रखा हुआ है तो ही होल्ड करिएगा, कोई फ्रेश बाय पोजीशन उस पर मत बनाइएगा। सो इसी के साथ मैं वीडियो को वाइंड अप करता हूँ। वीडियो पसंद आई होगी तो गाइस वीडियो को लाइक करिए, इस वीडियो पे लाइक ज़रूर छोड़िएगा अगर आप लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, जो भी व्यूअर्स देख रहे हैं। कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा कि इस पर्टिकुलर जो ये हम सीरीज़ आप लोगों के लिए लेकर आ रहे हैं, इसके अलावा मैं और क्या क्या आप लोगों के लिए वीडियो में अपने इस यूट्यूब पे अपलोड कर सकता हूँ जो आप लोगों के लिए काम भी है। उसके अलावा गाइस आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को दबा दीजिएगा, जैसी मेरी वीडियो वाली अपलोड होगी सबसे पहले आप देख पाएंगे और कल intraday में ट्रेड लेके पैसा कमा पाएंगे। सो मैं shivansh bhasin मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। साइनिंग।